बासकार दोस्तों आप सबका स्वागत है कंप्यूटर बेसिक ज्यान के अंदर दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करेंगे इस वीडियो में आज हम जानेंगे दोस्तों अगर मान लीजे हमसे गलती से कोई फाइल या फॉल्डर डिलिट हो गया है या मान लीजे हमें कोई डिलिटेट फाइल रिस्टोर करनी है तो हम वो कैसे करें सबसे पहले आपको गूगल एप्स में जाके ड्राव पे क्लिक करना है और मैं यहां पर गूगल ड्राव पे हूँ मान लीजे से मेरे पास एक फोल्डर बनावा इंफो ठीक है इसमें मैं जा रहा है . जैसे मखं दिस फाइल को डिलिट कर रहा हूं यहां से मूझ टु ट्रेस कर दोंगा यह ट्रेट होगी और अम माझ लीजिए मुझे से धीすटोर करना है तो मैं जाओंगा कि इस्में ट्रेश में ट्रेश में आप जैसे ही जाएंगे जो भी deleted file है वो आपको मिल जाएगी आप उस file को select कर लें यहां पर एक तो restore का रहा है या इसको delete कर दो permanent restore ठीक है दूसरा आप यहां से भी इसको restore कर सकते हैं तो दोन option में कहीं पर आप click कर दें फाइल क्या हो जाएगी restore हो जाएगी जैसे आप उस folder में जा हो गया वो trace में चला गया वापस आप यहां पर सेम वापस सेलेट कर लेंगे restore कर देंगे यहां से भी आप इसको restore from trace कर देंगे आप वापस आप Google Drive पर जाएंगे और उस folder में जाके देखेंगे तो यह folder वापस आ गया है तो इस परकार से दोस्तों आप Google Drive पे किसी भी folder या को आप restore कर सकते हैं और उसको यूज कर सकते हैं वापस से अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें शेर करें और मेरे चैनल को जूरुर जूरु सब्सक्राइब करें नमस्कार धन्यवाद